हेलो दोस्तों, तो दो तीन दिन पहले मैंने वीडियो बनाया था जिसमें बताया था कि सेफ स्कोर Ssc gd का क्या रहने वाला है। तो आज इसी पे बात करूंगा। बहुत सारे छात्र के अलग अलग तरह के कमेंट आ रहे थे, सबका जवाब देने वाला हूँ, ध्यान से सुनिएगा। और कुछ छात्र ये भी बोले थे कि सब कुछ बता दिए फिर भी बकवास किए जा रहे थे, उनको बता देता हूँ। दो बार मैं एग्ज़ाम ये क्लियर कर चुका हूँ, Ssc gd वाला दो बार एग्ज़ाम क्लियर कर चुका हूँ। इसके अलावा और भी बहुत से एग्ज़ाम क्लियर किए हैं, सारों का प्रूफ मैंने अपने चैनल पे दे रखा है। और रही बात एज वाले, तो एज, एज के लिए मैंने, आप है ना मेरे वीडियो लिस्ट चेक कीजिए, फेसबुक हो या फिर इंस्टाग्राम हो या कोई भी सोशल मीडिया का प्लेटफॉर्म हो, मैंने वीडियो बना बना के इस एज रिलैक्सेशन के लिए जनरल कैटेगरी में खासकर इतने वीडियो बनाए हैं मैंने। आप देख लीजिए वीडियो लिस्ट में ई डब्ल्यू एस में एज कम होनी चाहिए। आप छात्रों को ये बताया है कि आप बड़े-बड़े जो टीचर हैं ना, मेरे चलो इतने सब्सक्राइबर वगैरह नहीं है, तो उन छात्रों को मैंने बताया कि जो बड़े-बड़े टीचर हैं उनका कमेंट बॉक्स भर दीजिए, ई डब्ल्यू एस में एज में छूट होनी चाहिए, एज में छूट होनी चाहिए, सारी जगह वीडियो शेयर कीजिए। बाकी ऐसा किसी टीचर ने ये सब बताया तो बिल्कुल भी नहीं था, लेकिन हाँ इस बात से बहुत ही उन सभी छात्रों को तसल्ली मिली है कि तीन साल एज रिलैक्सेशन सारी कैटेगरी में हो गए। बहुत ही अच्छी खुशखबरी, खुशखबरी है ये। तो अब आप जी जान लगा के मेहनत करो, इसमें कंपटीशन थोड़ा टफ ज़रूर है लेकिन इम्पॉसिबल कुछ भी नहीं है। इस बार वही जीतेगा जो लास्ट एक मंथ में जी जान लगा के फुल प्रैक्टिस करेगा mock test की, वही इसमें जीतेगा। और ये देखिए कि स्कोर हंड्रेड के अंदर अंदर आप कट ऑफ सेफ स्कोर मान लो, आपको तो तैयारी एक सौ बीस एक सौ तीस की करना है, ठीक है, लेकिन हंड्रेड के अंदर अंदर आप इसकी, इसका सेफ स्कोर हंड्रेड के अंदर अंदर ही कट ऑफ जाएगी, देख लेना। क्यों? क्योंकि इसका सबसे बड़ा कारण ये है कि एक तो इसमें तीस मिनट कम हो गए, क्वेश्चन कितने कम हुए, सिर्फ बीस कम हुए, और मिनट कितने कम हुए, तीस मिनट कम हुए, ठीक है। तो आप जैसे ही अब ये एग्ज़ाम ख़त्म होगा ना तो आप रिव्यू देख लेना, छात्रों का ये आने वाला है कि हमने पचास क्वेश्चन अटैम्प्ट किए, साठ क्वेश्चन अटैम्प्ट किए। किसी का ये नहीं आएगा अस्सी में से अस्सी करके आया हूँ मैं, जो अस्सी में से अस्सी करके आएगा ना वो इस बार गया, समझ लो। अस्सी में से अस्सी कोई नहीं करता है, कौन करता है? होशियार छात्र जो होते हैं वो क्या करते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा सत्तर पचहत्तर अटैम्प्ट कर लेंगे, गलत क्वेश्चन नहीं करते हैं। तुक्का मारने वाले तो करते ही हैं, उनका क्या है, वो कभी इसमें होता नहीं है, तुक्का मारने वालों का कभी नहीं हो पाता है। तो एक घंटा कैसे जाएगा आपको कुछ पता ही नहीं चलेगा। कुछ छात्र अगर रीजनिंग में उलझ गए ना, बिल्कुल भी उलझ गए एक क्वेश्चन में, तो आपका दस मिनट रह गया ना तो आप इस एग्जाम से बाहर हो गए, समझ लो। इसलिए आपको पहले प्रैक्टिस करना पड़ेगा, मतलब पहले प्रैक्टिस आपको करना ही पड़ेगा। बस ये इस एग्ज़ाम को निकालने के लिए सबसे बेस्ट चीज़ है वो है mock test, ठीक है। ज़्यादा टाइम तो मिला नहीं है, और न्यू छात्र है जिनका, न्यू छात्रों के लिए थोड़ा ये टफ है, वो इसमें जो छात्र होंगे सेलेक्ट सारा का सारा, मेरे को ये लग रहा है कि ओल्ड छात्र इसमें अच्छे से तैयारी कर पाए। न्यू छात्रों को मैं डिमोटिवेट नहीं कर रहा हूँ। बाकी आपको देखो अभी syllabus कंप्लीट करना, आप जो अभी नई नई तैयारी स्टार्ट करेंगे वो दो महीने में क्या करेंगे बताइए, सर क्या syllabus पूरा करेंगे, क्या mock test लगाएंगे। अच्छे से पहले अगर तैयारी कर दी है, तैयारी की है आपने, तब तो आपके लिए ये बेस्ट है। बाकी अब देखते हैं, वैकेंसी बोल तो रहे हैं कि और इंक्रीज़ होगी, इंक्रीज़ होगी, पता नहीं कब होगी, क्या होगी। ठीक है, तो अपना बेस्ट तैयारी करते रहिए। आपका जो भी डाउट, और हाँ एक बात और, कुछ छात्र कमेंट कर रहे थे कि अभी वीडियो में बनाए, वीडियो में एक छात्र ने कमेंट गलत कमेंट किया है कि पता कुछ नहीं है और इस बार एक बटा चार, एक बटा, इस बार एक बटा दो माइनस मार्किंग है और पिछली बार कितने थी, एक बटा चार माइनस मार्किंग थी। अरे तो आप मतलब इतने बेवकूफ़ हो तो आपको ये एग्ज़ाम निकलना भी मेरे ख्याल से नहीं निकलेगा। पिछली बार कितने का था, इस बार एक क्वेश्चन कितने दो नंबर का, पिछली बार एक क्वेश्चन एक नंबर का था। तो माइनस मार्किंग में कुछ चेंजिंग नहीं हुआ है। अब आप सोचिए 160 नंबर का है तो एक बटा दो माइनस मार्किंग होगी, और जब 80 नंबर का होगा तो होता तो क्या होता है, एक बटा चार, चार की होती। माइनस मार्किंग में किसी में एग्जाम पैटर्न में syllabus में किसी में कुछ चेंजिंग नहीं है। चेंजिंग है तो बस सिर्फ इतना सा है, बीस क्वेश्चन कम कर दिया, तीस मिनट कम कर दिया, बस ये चीज़ है। और बस तैयारी करते रहिए, आपके लिए मैं यही कहूँगा। आज के वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।